नमस्कार, स्वागत है आपका Priya's Veg Kitchen में। आज ना फ्रेंड्स मैं आपके साथ मॉर्निंग breakfast में sandwich की recipe share कर रही हूँ। तो मेरे पास ना दो उबले हुए आलू थे और इसमें मैं थोड़ा healthy बनाने के लिए इसमें कुछ सब्जियाँ और ऐड कर रही हूँ। तो इसमें थोड़ी सी हरी मिर्ची, एक कटा हुआ प्याज और एक छोटा कटा हुआ शिमला मिर्च और ग्रेट किया हुआ गाजर और थोड़ा सा इसमें मैं अदरक भी डालूँगी। अदरक से क्या होता है ना कि कोई भी आलू की कचौड़ी बना रहे हैं या फिर कुछ भी आलू से बना रहे हैं ना, तो उसमें अदरक या हींग डाल दो तो उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो जाता है। तो मैंने इसमें थोड़ा सा अदरक भी डाला है। अब इन सारी सब्जियों को हम डाल देंगे और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार और इसके बाद डालेंगे इसमें थोड़ा सा Chat masala और थोड़ा सा Black Pepper भी डाल देंगे। सब आधा आधा चम्मच के अंदाज से हम डालेंगे और थोड़ा सा रेड चिली भी डालेंगे, जो कि बहुत तीखा नहीं होता है। तो कश्मीरी लाल मिर्च हमने इसमें डाला है थोड़ा सा, एक तो कलर के लिए भी और दूसरा कि ये बहुत तीखा नहीं होता है और मुझे बच्चों को भी देना है इस sandwich को बनाकर, तो इसलिए मैं थोड़ा सा कम ही तीखा रखूँगी। और बहुत ही थोड़ा इसमें मैं Mustard oil भी डाल रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, आप अगर चाहते हैं डालना तो डालें, नहीं तो ना डालें। और अब मैंने पहले से ही थोड़ा सा ब्रेड को टोस्ट कर लिया है ताकि जब मैं Green Chutney लगाऊँ ना तो ये सॉगी ना हो, तो इसके लिए मैंने इसको थोड़ा सा ब्रेड को पहले टोस्ट कर लिया है Butter लगाकर। और इसके बाद इसमें जो मैंने आलू का जो मिश्रण तैयार किया है ना, उसको अब मैं इसके ऊपर डालकर अच्छे से इसे स्प्रेड कर लूँगी। स्प्रेड करने के बाद इसे इसके ऊपर से मैं थोड़ा थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा मैं इसके ऊपर केचप भी डालूँगी, क्योंकि जो मेरा बड़ा वाला बेटा है ना, उसको ना केचप यानी कि थोड़ा सा स्वीटनेस पसंद है किसी भी चीज़ में, तो मैं इसमें Green Chutney के साथ साथ थोड़ा सा केचप भी डाल रही हूँ। इससे टेस्ट तो इन्हेंस होता ही है और साथ ही खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, थोड़ा सा स्वीट एंड सावर का टेस्ट आता है। और अब ऊपर से मैं इस sandwich को कवर कर दूँगी एक और ब्रेड से। तो क्योंकि मैंने ब्रेड तो टोस्ट किया ही हुआ था पहले से, तो अब मैं बस इसे थोड़ी देर के लिए और थोड़ा सा सेक लूँगी ताकि थोड़ा सा क्रिस्प हो जाए। और इसके बाद तवे पे सेकने के बाद मैं इसे निकाल लूँगी। और निकालने के बाद मैं इसे थोड़ा सा, जैसे बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है क्योंकि ऑलरेडी टोस्ट किया हुआ था ब्रेड। और इसके बाद इसे मैं कट कर लूँगी। और देखिए ये फटाफट से मेरा sandwich बनकर तैयार हो गया। तो अगर आपको बहुत कुछ बनाने का मन नहीं कर रहा है और चाहते हैं कि कम टाइम में कुछ बढ़िया सा healthy सा breakfast मैं बना लूँ, तो आज मैं मॉर्निंग breakfast में इसे बना रही हूँ, तो इसलिए मैंने इसे थोड़ा healthy बनाया है, कुछ और भी आलू में थोड़ा सा वेजिटेबल ऐड करके। तो देखा आपने कितना बढ़िया और कितना टेस्टी अगर आप मॉर्निंग breakfast में अगर इसे आप बनाना चाहते हैं तो आप इसे बना सकते हैं। इसे मैंने थोड़े फ्रूट्स मैंने थोड़ा सा फ्रूट्स के साथ सर्व किया है। तो मेरे पास पपाया और बनाना था तो मैंने Black Pepper और ब्लैक Salt के साथ सर्व किया है। तो आप भी इसे ट्राई ज़रूर करें फ्रेंड्स।